दोस्तों नमस्कार। ये दिल्ली का आसमान है और दिल्ली की हवा है जिसके भीतर थोड़ा जहर तो भरा हुआ है, जो आपकी सांसों के साथ आपके भीतर चलते चला जाता है। लेकिन दिल्ली की सियासत का जहर, भारत के लोकतंत्र के भीतर का सच और लोकतंत्र के जरिए इस देश के चुनाव का सच, क्या ऐसा भी हो सकता है जो खुले आसमान और इस हवा पर भी भारी पड़ जाए? भारत की राजनीति में कई ऐसे मौके आए जब राज्यों की राजनीति ने दिल्ली की सत्ता को प्रभावित किया। और ध्यान दीजिए, कल जब चुनाव परिणाम सामने आएंगे उसके बाद इस देश की सियासत आपको बदलती हुई दिखाई देगी। कोई ये दावा कर नहीं सकता है कि bjp जीतेगी या congress जीतेगी। कोई नहीं कह सकता है कि राजस्थान में जीत कौन रहा है, madhyapradesh में जीत कौन रहा है। लेकिन इस जीत हार से भारत की राजनीति की बिसात बदलने वाली है, यह मानकर चलिए, क्योंकि एक लंबी फहरिस्त इस देश के सामने खड़ी है। वो संसद की हो, वो सड़क की हो, वो इस देश के मीडिया की हो या इस देश की अदालतों की हो। सवाल इस देश में चुनावी जीत के साथ हर चीज के बदलने या फिर बदली हुई परिस्थिति में उसके और कड़े तेवर के साथ आमने का है। वो सामने जिस रूप में आएगी वो हो सकता है आपको डिगा दे। उसको बदलना होगा या उसको मौजूदा वक्त से कहीं चार कदम आगे चलने की स्थिति में 2024 तक राजनीति ले ही आएगी। congress की जीत 2024 में किस दिशा में जाएगी यह बताने की जरूरत होनी नहीं चाहिए, और bjp की जीत भी किस दिशा में भारत की राजनीति को ले जाएगी यह भी बताने की जरूरत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि खुले रूप में हर कोई इन बातों को महसूस करता है। सवाल यह है कि राजस्थान के भीतर गहलोत का क्या यह आखिरी चुनाव होगा? वसुंधरा राजे की राजनीति यहां पर ठहर जाएगी या यहां से कुलांचे मारते हुए वह आगे बढ़ती चली जाएगी? सचिन पायलट की राजनीति थमेगी, उन्हें दिल्ली आना होगा या फिर राजस्थान की बागडोर उनके हाथ में होगी? सवाल कई है। इन सवालों के साथ राजस्थान को लेकर तो congress के हाईकमान की परिभाषा भी नए सिरे से गढ़ने की स्थितियां आ सकती है। madhyapradesh में कदम रखिएगा तो फिर वही सवाल, दिग्विजय सिंह और कमलनाथ की जोड़ी, क्या उनका राजनीतिक अस्त होने वाला है या फिर एक नई उड़ान की दिशा में वो बढ़ने वाले हैं?
यही कमोवेश स्थिति इस देश के भीतर में पहली बार किसी छत्रप को लेकर उभरने वाली है। वो छत्रप जो देश में तीसरे मोर्चे का स्वप्न देख रहा था, वही छत्रप जो इस देश के दूसरे मुख्यमंत्रियों को बुलाकर इस बात का एहसास कराने से चूक नहीं रहा था कि दरअसल वो है तो फिर मोदी का विकल्प आंध्र प्रदेश से ही निकलेगा। लेकिन परिस्थितियां किस तेजी से पलटती चली गई, अब ये बताने की जरूरत होनी नहीं चाहिए। तो आइए जरा एक एक करके इन परिस्थितियों को परख लीजिए, क्योंकि कल जब फैसला आएगा तो भारत की सियासत का पलटना तय है। सवाल यह नहीं कि गंगा कितनी उल्टी बहेगी, वो उत्तरायण में तो जनवरी के महीने में जाती है, सूर्य जब वहां चला जाता है, लेकिन इस दौर में गंगा को लेकर राजनीति बीते दस बरस से इस देश ने बाखूबी देखी है। इस गंगा को बहते हुए और उसके झरझर पानी की निर्मलता को खोते हुए भी इस देश ने देखा। इस देश ने योजनाओं की एक पूरी की पूरी कतार देखी, जिसके जरिए सत्ता ने इस देश को कितना बहलाया, कितना अपने अनुकूल किया, सब कुछ देखा। असर सब पर पड़ेगा, उससे आप चूक नहीं सकते हैं। और इस राजनीति में अब एक एक कदम जब आगे बढ़ाइएगा तो हो सकता है पहला सवाल चुनाव को लेकर आपके जहन में लोकतंत्र का आकर खड़ा हो जाए। लोकतंत्र का मतलब दो ही स्थिति होती है, एक तरफ इस देश के फोर्थ स्टेट यानी मीडिया द्वारा सरकार पर निगरानी रखना, उससे सवाल पूछना। कल अगर congress जीतती है तो क्या मीडिया के रुख में परिवर्तन आना तय है, और अगर bjp जीतती है तो वही मीडिया कहीं तेवर के साथ आपके सामने एक बार फिर आकर अगर खड़ा हो जाएगा तो आप कुछ कह नहीं पाएंगे। अदालतों के भीतर जो फैसले अटके पड़े हैं, यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट में भी जो दरबार लगता है लेकिन फैसला निकल कर नहीं आ पाता है, उस फैसले के मद्देनजर इस देश में चुनाव कितना महत्वपूर्ण है और जीत हार कितनी महत्वपूर्ण है, यह तो इस बात से समझा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी बदलने और नए तरीके से गढ़ने की स्थिति में इस देश का संसद आकर खड़ा हो जाता है, जहां पर सत्ता कहती है हमारे पास बहुमत है तो आपके हमारे अनुकूल होना होगा। दिल्ली को देकर दिया गया फैसला हो, चुनाव आयुक्त के नियुक्ति को लेकर दिया गया फैसला हो, इन तमाम परिस्थितियों में देखिए तो क्या अदालतें भी इस देश में राजनीतिक सत्ता की जीत हार से प्रभावित होती है? बिल्कुल होती है। लेकिन एक क्षण के लिए मीडिया और सुप्रीम कोर्ट या अदालतों के दायरे से हटकर अब जरा राज्यों के भीतर की परिस्थिति और इस देश की बदलती हुई राजनीति को समझने की कोशिश कर लीजिए, जिसका फैसला कल आने वाला है। जरा कल्पना कीजिए कि congress राजस्थान में चुनाव जीत गई तो क्या होगा।
congress के जीतने का मतलब बहुत साफ है, अगर वो राजस्थान में जीत रही है तो वो मध्य प्रदेश में भी जीतेगी, क्योंकि congress को लेकर अगर एंटी इनकम्बेंसी नहीं है वो अभी राजस्थान के भीतर, जहां पर congress आपस में टकरा रही थी, तो मानकर चलिए कि सामने जो चेहरा था नरेंद्र मोदी का, उनके लिए खतरे की घंटी राजस्थान से बजनी शुरू हो गई और 2024 में उनकी सत्ता को लेकर जो परिस्थिति पैदा होगी वह राजस्थान में congress की जीत के साथ यह तय हो जाएगी कि मुकाबला कांटे का नहीं, इस देश की जनता ने कुछ सोच रखा है। और जब राजस्थान congress के अनुकूल होगी तो इसका मतलब बहुत साफ है कि उससे सटा हुआ मध्य प्रदेश भी आप congress से छीन नहीं सकते हैं। परिस्थितियां कमोवेश दोनों राज्यों की congress को लेकर एक सरीखी है या फिर मध्य प्रदेश में तो ज्यादा मजबूत है। और जो ये सोचते हैं कि दरअसल राजस्थान एक तरफ, मध्य प्रदेश दूसरी तरफ, ऐसी परिस्थिति इस बार चुनाव के फैसलों में आने वाली नहीं है। यह देश बाईपोलर पॉलिटिकल तौर पर हो गया है, यह राज्य दर राज्य चुनाव में नजर आया। इसीलिए जो सोच रहे हैं कि जो अन्य या अदर्स की भूमिका बड़ी होने वाली है, ऐसा कुछ भी शायद ना हो, और अगर नहीं होगा तो इसका मतलब बहुत साफ है, इस देश के भीतर में congress और bjp दो ही राजनीतिक दल हैं जो आमने सामने खड़े होंगे। और अगर एक पैनी नजर congress में बदलती हुई राजनीतिक जमीन को परखिएगा तो फिर आप समझ जाइएगा इस देश का समाजवाद जो हो राजनीतिक तौर पर या वामपंथी मिजाज जो राजनीतिक तौर पर हो, इन दोनों को congress ने अपने साथ लेकर आगे चलने की सोच ली। Rahul Gandhi उसी लाइन पर चलते चले गए। यानी वामपंथी या समाजवादियों की जरूरत क्या इस देश में अब congress के आश्रय ही होगी? यह भी एक सवाल है और यह सवाल का जवाब आपको इन चुनाव में मिलना तय है। लेकिन दूसरी तरफ अगर bjp राजस्थान जीत रही है तो फिर bjp madhyapradesh में भी जीतेगी। आप कहेंगे यह एक इम्पॉसिबल सी परिस्थिति है और यह संभव नहीं है। राजनीतिक तौर पर राजनीतिक धाराओं के मद्देनजर पूर्व के चुनाव को देखते हुए यह बिल्कुल जरूरी नहीं है और ऐसा होता भी नहीं है। लेकिन हम बार-बार आपसे कह रहे हैं कि यह चुनाव क्यों महत्वपूर्ण है और इस चुनाव के इर्द-गिर्द congress जिस विचारधारा को लेकर चल रही है, उस विचारधारा में bjp की सत्ता वाली विचारधारा और सत्ता के जरिए गवर्नेंस के तौर तरीकों को लेकर यह चुनाव है। यानी राज्यों में जो पैसा लुटाया गया, योजनाओं के जरिए लाया गया, किसी को राहत रियायत दी गई, कल्याणकारी योजनाओं को भरसक तौर पर फैलाने की कोशिश की गई, सब कुछ अपनी जगह पर।
लेकिन जनता अगर एक महीने के भीतर चुनाव प्रचार से बदलने लगे, छह महीने के भीतर योजनाओं से बदलने लगे, तो फिर इस देश के वोटरों को लेकर नया सवाल नए सिरे से हर राजनीतिक दल को सोचना और समझना होगा। क्योंकि पहली बार राजनीतिक तौर पर इस देश ने congress, वह भी Rahul Gandhi के जरिए, जिस भारत जोड़ो यात्रा को देखा, वह एक सरोकार की राजनीति थी। वह सरोकार की राजनीति अगर राजस्थान और मध्य प्रदेश में हारती है तो मैसेज बहुत साफ है कि जनता को अभी भी उस कांग्रेसी नेताओं पर भरोसा नहीं है जिन नेताओं के आसरे congress चल रही है। और ध्यान दीजिए, राजस्थान में गहलोत का चेहरा बड़ा, मध्य प्रदेश में कमलनाथ का चेहरा बड़ा, छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल का चेहरा बड़ा, लेकिन तेलंगाना के भीतर कोई चेहरा नहीं। और इस वक्त तेलंगाना में जो congress को लीड कर रहे हैं वो एनएसयूआई से नहीं निकले हैं। रेवंत रेड्डी जो हैं वह एबीवीपी में हुआ करते थे और एबीवीपी में जिस एग्रेसिव तरीके से वो चीजों को आगे बढ़ाने की सोचा करते थे, एक वक्त kcr के बेटे से, केटीआर से यह सवाल पूछा गया, आपकी क्या राय है रेवंत रेड्डी को लेकर, तो उनका जवाब था, कौन है ये रेवंत। अब कांग्रेसी कह रहे हैं मौका मिले तो स्टेडियम में आ जाइएगा, इस बार शपथ ग्रहण राजभवन में नहीं बल्कि खुले आसमान तले खुले हवा के बीच इस तरीके से होगा जिसमें हर किसी की मौजूदगी होनी चाहिए। और यह परिस्थिति एक झटके में आपको वाईएसआर दौर में ले जाएगी, जब वाईएसआर पूरे के पूरे आंध्र प्रदेश को लांघने के बाद चुनाव जीते थे और इतनी ताकत से जीते थे, और पहला शब्द उनका किसान और मजदूरों को लेकर था। क्या वाकई इन पांच राज्यों के चुनाव का महत्व इतना ज्यादा है? क्या वाकई ये पांच राज्यों की राजनीतिक ताकत इतनी महत्वपूर्ण है जो इस देश की बिसात को बदल सकती है? हम दो राज्यों का जिक्र बार-बार इसलिए कर रहे हैं कि अगर आप मध्य प्रदेश और राजस्थान की स्थितियों को लोकसभा के दायरे में लाकर भी परखना शुरू करें तो आप कल्पना कर सकते हैं, उनतीस सीट मध्य प्रदेश की, पच्चीस सीट राजस्थान की, इन जगहों पर चौवन में से बावन सीट bjp चुनाव जीतती है। और इन दोनों जगहों पर अगर राजनीतिक प्रयोग जो bjp ने अपने तौर पर अपने चेहरों को हटाकर प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा सामने लाकर कर दिया, अगर उसे हार मिल गई तो फिर दो हज़ार चौबीस को लेकर खतरे की घंटी बजने लगी है।
और अगर bjp जीत रही है तो 2024 की दिशा में बढ़ते हुए कदम बड़े ढीले पड़ जाएंगे। लेकिन एक क्षण के लिए दोबारा इन राज्यों की राजनीति में लौटिए और समझने की कोशिश कीजिए, इस दौर में जितने राजनीतिक प्रयोग congress और bjp ने वोटरों को लेकर किए, जातीय समीकरण के मद्देनजर किए, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण हो जाए इसको लेकर किए, कल्याणकारी योजना या रियायत या रेवड़ी जो शब्द लेना है ले लीजिए, उसके जरिए किए गए इतने सारे प्रयोग इससे पहले कभी किसी राज्य के चुनाव में नहीं किए गए थे। और एक बात तय है, इन राज्यों में किए गए राजनीतिक प्रयोग जो वोटरों को लुभाने के लिए थे, जिस भी राजनीतिक दल को जनता खारिज करने जा रही है उसके सामने 2024 को लेकर एक बड़ा अंधेरा होगा। और उसके बाद शुरू होगी congress और bjp के भीत के अंदर और भीतर बदलाव की परिस्थिति, जो संगठन को बदलेगी, जो गद्दी पर किसे बैठाना है इसको लेकर बदलेगी। उस संगठन और गद्दी से इतर जिले दर जिले परिस्थितियां आपको बदलती हुई दिखाई देगी, जो दोनों राज्यों में होना तय है। लेकिन एक सवाल यहां हर जहन में जरूर आना चाहिए, क्योंकि जब जिक्र इस बात का है कि उल्टी गंगा बह सकती है, तो यह मैसेज Rahul Gandhi के लिए भी है और यह मैसेज नरेंद्र मोदी के लिए भी है। अगर madhyapradesh में जिस ताकत के साथ एग्जिट पोल जिता रहे हैं शिवराजसिंघचौहान को, और अगर वो जीत जाते हैं और राजस्थान में अगर bjp हार जाती है, तो शिवराजसिंघचौहान दिल्ली की सत्ता के लिए एक चुनौती है। एक ऐसी चुनौती जिसमें आरएसएस को तय करना है अब उसे कहां पर खड़े होना है, क्योंकि जिस तरीके से शिवराजसिंघचौहान को 18 बरस की राजनीति में आरएसएस के साथ चलते हुए madhyapradesh के भीतर हर किसी ने देखा, और बावजूद इसके अगले 5 बरस के लिए अगर जनता उनके साथ खड़ी है तो यह मैसेज है 75 की उम्र की दिशा में बढ़ते हुए नरेंद्र मोदी और उनसे तकरीबन 10 बरस छोटे शिवराजसिंघचौहान। यहां पर आप यह भी कह सकते हैं कि तब अमित शाह और योगी भी तो कुछ सोच रहे होंगे यकीनी तौर पर। लगभग 59 साल की उम्र यानी और कम अमित शाह हैं, शिवराजसिंघचौहान से वो छोटे हैं और अमित शाह से छोटे योगी हैं। और संघ राजनीतिक प्रयोग में माहिर माना जाता है कि वह आने वाले वक्त को लेकर उस संगठन को तैयार करता है जो bjp को अपने तरीके से मोल्ड कर सके, अपने तरीके से मोड़ सके। इन चुनावों के जरिए तय होने वाला है कि आने वाले वक्त में कौन सा शख्स bjp के भीतर विकल्प के तौर पर तैयार होगा या संघ उसके पीछे जाकर खड़ा होगा। यह एक उल्टी गंगा नजर आ सकती है। लेकिन एक सवाल Rahul Gandhi को लेकर भी है, और यह सवाल है कि Rahul Gandhi ने अपने बूते या गांधी परिवार के बूते तेलंगाना में जीत अगर हासिल कर ली, जो तमाम एग्जिट पोल में की गई है, लेकिन जिस मध्य प्रदेश को लेकर उनकी जुबां पहली बार यह कहने से चूकी नहीं थी कि मध्य प्रदेश में इतनी जबरदस्त जीत होगी, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं, कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इस बात का जिक्र किया। और अगर इस हिंदी बेल्ट के भीतर हार मिलती है congress को, तो Rahul Gandhi अमेठी से भी चुनाव लड़े या ना लड़े, यह भी congress के भीतर बहस का मुद्दा हो जाएगा और उनकी अपनी राजनीति उस दिशा में जा सकती है जहां पर यह सवाल लगातार खड़ा हो रहा है कि अब दूसरी यात्रा जो निकालनी है वह भी इस फैसले को लेकर है जो कहा जा रहा है मेघालय से मुंबई तक चलेगी, उस यात्रा के भीतर भी पेच आ जाएंगे अगर congress हार जाती है तो। जो congress के भीतर का उछाल है वह भी एक सवाल उठाते हुए यहां तक कि congress के मौजूदा अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के दलित होने के बावजूद भी एससी, एसटी और ओबीसी की राजनीति में जिस तरीके से फंसी है congress और उसने पीपल्स पॉलिटिक्स को छोड़ा है, आइडिया ऑफ इंडिया इस दौर में गायब हो गया और चुनाव जीतने की वो दिशा में बढ़ गई, इन सब पे चर्चा शुरू हो जाएगी और केंद्र में कोई दूसरा नेता नहीं Rahul Gandhi होंगे, वह भी congress के भीतर होंगे। तो सवाल प्रधानमंत्री या bjp के स्टार प्रचारक या bjp के स्टार नेता नरेंद्र मोदी का भी उतना ही है जितना congress के भीतर Rahul Gandhi का है। लेकिन ज्यादा बड़ी साख सत्ता की होती है और सत्ता की साख का मतलब यह है कि अगर राजस्थान में bjp सत्ता में आ नहीं पाती है तो इसके मतलब बहुत साफ है कि इस देश से अब bjp का सूपड़ा साफ भी होगा और वह उस अतीत के गर्भ में चली जाएगी जहां भविष्य कितने दिनों के बाद पनपेगा कोई नहीं जानता है, क्योंकि इस दौर में जिस हाईकमान ने ऑर्गेनाइजेशन अपनी मुट्ठी में रखा, नेताओं को अपनी मुट्ठी में रखा, क्षत्रपों को अपनी मुट्ठी में रखा, संघ को अपनी मुट्ठी में रखा, उसको लेकर अगर फैसला ये देश कर रहा है तो इन्हें दोबारा रिवाइव करने के लिए बहुत कुछ सोचना होगा। और congress की परिस्थिति इसलिए नाजुक है क्योंकि congress ने जो दाव Rahul Gandhi के जरिए चला और Rahul Gandhi ने congress को बदलने के लिए जो दाव चला, उस दाव में Rahul Gandhi को तेलंगाना में जीत मिल जाए लेकिन congress को जीत अगर नहीं मिलती है तो मैसेज यह होगा कि इस पूरी congress को बदलने की जरूरत है। उस congress को जो अभी भी ऐसे नेताओं के चेहरों के आसरे है जिस congress को लेकर अतीत में बहुत सारे सवाल थे और मनमोहन सिंह की सत्ता जाने के बाद वो सवाल लगातार बड़े होते चले गए।
आखिर के चार पांच सवाल जो बहुत बड़े हैं, हमारी टीम ने इस पे काम किया, बोला कि इस चुनाव का असर क्या होने वाला है, इसको पांच मुद्दों के आसरे जरा समझ लीजिए। पहला बड़ा फैसला, पहला बड़ा हिसाब किताब, पहला बड़ा असर सीधे सीधे प्रधानमंत्री मोदी पर पड़ने वाला है। प्रधानमंत्री मोदी पर इसलिए पड़ने वाला है कि वो इस बार पल्ला झाड़ने की स्थिति में नहीं है और bjp की हार bjp के भीतर के नेताओं को अंदर से डिगाने के लिए काफी है इस चुनाव में हार के बाद। और अगर bjp एक भी राज्य नहीं जीत पाती है तो इसके बाद जो दिल्ली में हड़कंप मचेगी और उसके बाद जो प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह जो निर्णय लेंगे, उससे कहीं पहले bjp के भीतर का उबाल सतह पर आ जाएगा। यह पहला असर पड़ने वाला है। दूसरा असर यह Rahul Gandhi की साख का है, भारत जोड़ो यात्रा की साख का है। यह congress के भीतर के घटनाक्रम का है जिसमें चुनाव लड़ाने के लिए और हाईकमान को झुकाने वाले नेताओं की फहरिस्त भी एक झटके में उभर कर सामने आएगी और निर्णय कड़े लिए जाएंगे। यह मैसेज congress की हार के साथ एक झटके में खड़ा होगा और सवाल यह होगा कि जिन नेताओं के इर्द गिर्द खड़े होकर Rahul Gandhi ओबीसी का राग अलापे या बिना विजन के इस देश में लगातार कुछ देने की स्थिति में आकर खड़े हो जाएं, आपको भी ये दिया, आपको भी वो दिया, एक झटके में congress उस पुरानी congress की दिशा में जाना चाहेगी जिसको याद किया गया कर्नाटक में भी और तेलंगाना में भी। तो congress का रिवाइवल नए सिरे से अगले तीन से चार महीनों में खुले तौर पर होना तय है, अगर congress नहीं जीत पाती है राजस्थान और madhyapradesh तो। तीसरी परिस्थिति, इस देश के भीतर में इन राज्यों के नेताओं को लेकर बिल्कुल नई बिसात बिछने वाली है। उस बिसात के दायरे में अभी तक जो राजनीतिक समीकरण थे वो क्षत्रपों को महत्व देते थे। प्रधानमंत्री मोदी ने आने के बाद क्षत्रपों के, bjp के क्षत्रपों के महत्व को खत्म कर दिया। congress ने अपने क्षत्रपों को महत्व दिया। इसमें व्यापक परिवर्तन आने वाला है। सवाल यह नहीं congress दोबारा से हाईकमान की राजनीति में लौट जाए और bjp दोबारा से क्षत्रपों की राजनीति में लौट जाए, बिल्कुल नहीं। यह परिस्थिति पूरे तरीके से सेंटर सेंट्रिक यानी दिल्ली सेंट्रिक होकर अब चलने वाली है। यह असर आपको दिखाई देगा।
चौथा सवाल, इस देश के भीतर में जो कास्ट पॉलिटिक्स थी उसमें व्यापक परिवर्तन आने वाला है। प्रधानमंत्री मोदी यूं ही गरीब को नई जाति के तौर पर नहीं देख रहे हैं, बल्कि उसकी सोच में और एक नए वोट बैंक के तौर पर इस देश का गरीब और मुफलिस फ्रंट पर आकर खड़ा हो जाएगा। सारी नीतियां उसको लेकर बनाई जाएगी और भारत एक बार फिर से पॉलिटिकल तौर पर, वेलफेयर स्टेट के तौर पर अपनी योजनाओं को परिभाषित करेगा, जिसका पहला असर इस बजट में ही नजर आने वाला है, जो फरवरी में रखा जाएगा। ये चौथा असर है। और पांचवां असर इस देश के कॉरपोरेट को लेकर है। bjp जीत गई अगर तो अडानी की उड़ान को आप रोक नहीं सकते हैं और यह उड़ान आसमान को छुएगी और राजनीतिक सत्ता एक दूसरे से मिलकर चलेगी। लेकिन अगर congress जीत जाती है तो कॉरपोरेट को लेकर पल्ला झाड़ने की स्थिति में मोदी सत्ता को आना पड़ेगा। राजनीतिक तौर पर एक बड़ा बदलाव नीतिगत निर्णय के जरिए बहुत खुले रूप में नजर आने वाला है। और एक आखिरी सवाल जो मीडिया और सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा है। सुप्रीम कोर्ट में तीन मामले अटके हुए हैं। एक महाराष्ट्र का मामला है जो शिवसेना और एनसीपी को लेकर अभी भी फंसा हुआ है। congress जीतेगी, सुप्रीम कोर्ट इस पे तुरंत फैसला देगा। congress जीतेगी, इलेक्ट्रल बॉन्ड पे तुरंत फैसला आएगा। congress अगर जीतती है तो सुप्रीम कोर्ट आप नए सिरे से देखने और परखने की स्थिति में इसलिए आ जाएंगे क्योंकि जिन बातों का जिक्र हो रहा है वो सिर्फ महाराष्ट्र और इलेक्ट्रल बॉन्ड भर नहीं है, बल्कि कई ऐसे मुद्दे राजनीतिक तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट को उलझा देते हैं और तारीख मिल जाती है, यह परिस्थिति बदलेगी और दिल्ली को लेकर केंद्र का नजरिया भी सुप्रीम कोर्ट के नजरिए से देखने पर विवश होगा या सुप्रीम कोर्ट नए डायरेक्टिव के साथ आकर खड़े होने की स्थिति में आ जाएगा। मीडिया के भीतर जो एक तरफा राय इस दौर में चलती चली गई, congress जीतेगी तो उसमें व्यापक परिवर्तन मीडिया मालिकों के जरिए नजर आने वाला है, जो उन्हें इसका एहसास कराएगा कि 24 के बाद परिस्थिति बदल रही है। लेकिन एक आखिरी सवाल, अगर इस देश की जनता ने सोच लिया है कि परिवर्तन हो रहा है, अगर इस जनता ने सोच लिया है कि bjp के अलावे कोई विकल्प नहीं है, ये दोनों परिस्थिति जनता के नजरिए से अगर देखिएगा तो संस्थान हो या कॉरपोरेट हो, वो सुप्रीम कोर्ट हो या मीडिया हो, सब उस नए मिजाज में आपको नजर आने लगेंगे जहां पर जनता के भीतर का गुस्सा हो या जनता के भीतर भक्त वाला भाव हो, दोनों एक नए उभार के साथ कल के बाद आपको सड़कों पर नजर आ सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।